तो गई C B L U Chaudhary Bansilal university की एक नोटिफिकेशन जारी हुई थी, इसके ऊपर हमने लाइव सेशन भी किया था, ठीक है। तो ये नोटिफिकेशन है ऑनलाइन ऑफलाइन एग्जामिनेशन को लेकर, ठीक है। तो ये जो नोटिफिकेशन जारी हुआ है तो इस पर हमने लाइव सेशन ऑलरेडी कर लिया था। तो इसमें क्या कहा गया, जो पहले नोटिफिकेशन जारी हुआ था चौबीस पच्चीस तारीख को, ठीक है ना, ऑनलाइन ऑफलाइन को यहाँ पे दो फेज में डिवाइड किया गया था, ठीक है ना। तो उसमें मॉडिफिकेशन इन्होंने कर दिया, ठीक है, partial modification to the notification, ठीक है ना। तो उस नोटिफिकेशन को इन्होंने मॉडिफाइड करके डाला गया है, ठीक है। जो यूजी पीजी के इसमें सभी एग्जाम होंगे भाई, ठीक है, यूजी पीजी के जितने भी एग्जामिनेशन है ओल्ड सेमेस्टर के, तो वो यहाँ पे एक साथ चलेंगे, ठीक है ना। डेट शीट सेम होगी, बट जिन बच्चों ने ऑनलाइन देना वो ऑनलाइन देंगे और जो ऑफलाइन देना चाह रहे हैं वो ऑफलाइन दे सकेंगे उसी डेट शीट के बेस पर, ठीक है। तो उसमें आगे क्या कहा गया देख लिए, यहाँ पे देखिए कहा गया था ऑनलाइन और ऑफलाइन एज वेल, ठीक है ना, सिमल्टेनियसली चलेंगे, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे क्या कहा गया, the offline examination shall be conducted in the concern college, तो ये कॉलेज के अंदर करवाए जाएंगे, and department institute and the online examination shall be conducted by the concern college department institute through virtual platform, ठीक है ना। तो यहाँ से कंफर्म हो जाता है वर्चुअल प्लेटफॉर्म से होंगे, बट ये कॉलेज में नहीं होंगे, घर पर होंगे, ठीक है। तो इम्पोर्टेंट बात ये है कि ये सभी के जो एग्जामिनेशन है, जो ऑनलाइन एग्जामिनेशन देंगे बच्चे, वो घर से ही होंगे, ठीक है। ये कंफर्म हो जाता है यहाँ से, ठीक है। तो 99% आपके घर से ही एग्जाम होंगे। उसके बाद जो इनकी ऑनलाइन के लिए जो भी गाइडलाइन होंगी, ठीक है, वो बाद में जारी कर दी जाएंगी, ठीक है। मान लो शेड्यूल भी अभी आना बाकी है, जो डेट शीट वगैरह आएंगी, कुछ डेट शीट आ सकती हैं दस तारीख से पहले और बाकी की जो डेट शीट आएंगी वो दस तारीख के बाद आएंगी, ठीक है ना। तो इस तरीके से आपके शेड्यूल जारी हो जाएंगे। और अगर आपके कोई क्वेश्चन है तो आप डाउट में पूछ सकते हैं, कमेंट कर सकते हैं, बिल्कुल आपका रिप्लाई दिया जाएगा, ठीक है। और जो डेट थी यहाँ पे ऑनलाइन एग्जामिनेशन के लिए रजिस्ट्रेशन करवाने के लिए या एप्लीकेशन देने के लिए, वो तीन तारीख तक एक्सटेंड कर दी गई है, ठीक। तो तीन तारीख तक आप अपना रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं अगर ऑनलाइन एग्जामिनेशन आपको देना है तो, ठीक है। उसके बाद जो आपकी इन्फॉर्मेशन होगी वो यूनिवर्सिटी के अंदर आपका कॉलेज प्रोवाइड करवाएगा पाँच तारीख तक, ठीक है। ऑनलाइन ऑफलाइन का जो भी डेटा बनेगा, ठीक है। तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि सभी स्टूडेंट के पास ये इन्फॉर्मेशन पहुंच सके। तो चलिए वीडियो को क्विट करते हैं। Thanks for watching.